नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा दो प्रथम भाषा हिंदी में पाठ नौ Chaand ka kurta कविता का अभ्यास करेंगे। अभी आपकी रीडर बुक निकालिए, गुलमोहर पाठ्य पुस्तक दो, पेज नंबर सिक्सटी निकालिए। नाइन्थ लेसन पाठ नौ Chaand ka kurta. Chaand ka kurta पाठ का नाम Chaand ka kurta. बच्चों इधर चित्र देखिए, इधर चांद है, बादल और चांद की माँ है। माँ बेटे का मधुर संबंध। यह चांद अपनी माँ से कुर्ता सिलाने के लिए कह रहा है। इधर चांद अपनी माँ से कैसा प्यार से बात कर रहा है। आप भी ऐसे ही अपनी माँ से मधुर संबंध से बात करते हैं ना। अभी ये कविता की पंक्तियाँ पढ़ेंगे। हट कर बैठा चांद एक दिन माता से यह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक जिंगोला। हट कर बैठा चांद एक दिन माता से यह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक जिंगोला। हट मतलब जिद। चांद अपनी माँ से जिद कर रहा है। हट मतलब जिद। जिंगोला का अर्थ है छोटा कुर्ता, जबला, छोटा कुर्ता या जबला। यहाँ पर चांद एक दिन जिद करके अपनी माँ से कहता है, माँ मुझे एक ऊन का जबला सिलवा दो। चांद अपनी माँ से कह रहा है, मुझे एक ऊन का मोटा सा कुर्ता सिलवा दो। अभी आगे की पंक्तियाँ पढ़ेंगे। सन सन चलती हवा रात भर, जाड़े से मरता हूँ, टिटुर टिटुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ। सन सन चलती हवा रात भर, जाड़े से मरता हूँ, टिटुर टिटुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ। टिटुर टिटुर का अर्थ है ठंड से कांप काँप कर, ठंड से काँप काँप कर। यहाँ चाँद बोल रहा है, किसी तरह जो हवा रात भर चलती है उससे काँप काँप कर सर्दी से मरता हूँ, फिर भी यात्रा पूरी करता हूँ। बच्चों, और एक बार पढ़ेंगे। हट कर बैठा चाँद एक दिन, माता से यह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक जिंगोला। सन सन चलती हवा रात भर, जाड़े से मरता हूँ, टिटुर टिटुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ। आज अभी आप ये दो पंक्तियों को अच्छे से पढ़कर याद कीजिए। धन्यवाद बच्चों।